ये है दैनिक प्राथाकाल कार्ड दिचिटल एडिशन प्राथाकाल लाइफ देश की आर्थिक राजधानी की मुंबई पुलीस के शिकंजे से बचने के लिए ड्रग्स स्मगलर नए नए तरीके तलासते रहते हैं हलाकि देर सबेर वहा पुलीस की गिरफ्त में आते जरूर हैं ताजा मामला मुंबई के दिल्डोसी इलाके का है जहां पुलीस ने चार आटो रिक्सा ड्राइवर को गिरफ्तार किया है पुलीस ने इनके पास से ड्रग्स भेजबत की है पुछताच में आरूपियों ने बताया कि वो ड्रग्स का सप्लाई का काला कारूबार आटो रिक्सा की मदद से कर रहे थे इन्हीं आटो रिक्सा में बैट कर वो अलग-अलग इलाकों में ड्रग्स बीचते थे पुलीस के मुताविक यह गैंग मुंबई के घाटकों पर इलाके से ड्रग्स लेकर गुरे गाउं में सप्लाई करता था पुलीस सुतरों की माने तो यह गैंग फिल्म सीटी में भी ड्रग्स की सप्लाई करता था घटना स्थल से पुलिस ने इन आरोपियों के पास एक गांजा जप्त किया है करने के बाद पूछताच करते समय वह भागने की कोशिश कर रहे थे तभी साब और उनके स्टाप ने उनको दबोज लिया उसी वक्त सहाब ने पूलिस ने से और मदद मांग ली तब मैं एपियाई घार गए पियासाई बंसोडे हम सब लोग वह गटनस्तल पे गए वह पे अ और पूछताच की तब पता चला कि यह लोग घाटकोपर के रहने वाले हैं तीन लोग घटनसल पे पाए उन तीन लोगों के लोगों से आधिक पूछताच करने के बाद उनका चोथा जो सहकारी है जो घाटकोपर में रहता है उनका नाम बताया यह चारों लोग घाटकोप रिक्षा में इतर उदर जाके कही जगह पे माल बेचते हैं, उनकी एक महिला साती है, जो ओंटेड है, अभी उनकी तलाज जारी है, जल्दी उनको गिरप्त किया जाएगा, यह जो माल है, टोटल दो किलो माल है और उसकी कीमत लगभग 30 से 35 हचार तक है, आगे की इंवेस्ट हमारे सुपरियर ऑफिसर के महा गाइडनस में चड़ रही है, जानकारी है कि काफी लंबे समय से यह लो घाट को पर से ड्रक्स लाते थे और यहां मलाग दिंदुसी गोलेगाउ इलाके में सप्लाई करते थे, इसके बारे में पूछताच जारी है, जैसे पूछताच कम्प कर रहे का से माल लाते हैं, का का बेचते हैं, जिन जिन लोगों का नाम सामने आएगा उनको वारिष्ट करते हैं, इस सभी बातों के जाज चल रही है, जाज होते ही हम आपको अगर आप ये तारिक्रम यूट्यूब पर देख रही हैं, तो हमारी चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और फेस्बूक पर देख रही हैं, तो हमारे पीच को लाइट करना ना भूले